तो B A B S C B com M A M S C M com के सभी छात्र अपनी कॉपी इस तरह से लिखें जैसे मैं आपको बताता हूँ। आप लोगों को कॉपी लिखते समय कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। तो एग्ज़ाम में कॉपी लिखने की मैं आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक बताऊंगा। अगर आप लोग ये टिप्स एंड ट्रिक फॉलो करते हो तो आप लोगों को एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स मिलेंगे। तो सभी लोग वीडियो को लास्ट तक देखें और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो दोस्तों, जब आप कॉपी लिखना स्टार्ट करोगे तो सबसे पहले तो आपको जो पेपर दिया जाएगा करने के लिए आप उस पेपर को पढ़ोगे और पेपर में आपसे जो क्वेश्चन आपसे करने आते हैं आप लोग उन क्वेश्चनों को पहले करेंगे। अब जैसे मान लीजिए आपको कोई आठ क्वेश्चन करने हैं और उनमें से आप पाँच क्वेश्चन अच्छी तरीके से कर सकते हैं तो आप लोग उन पहले पाँच क्वेश्चनों को करोगे। और दोस्तों, अगर आप क्वेश्चन लिखना चाहो तो आप क्वेश्चन लिख भी सकते हो, अगर नहीं लिखना चाहो तो आप क्वेश्चन नहीं भी लिख सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। दोस्तों, आप कॉपी में लिखना स्टार्ट करोगे तो आप सबसे पहले ध्यान रखेंगे कि आप लोगों को सेक्शन नंबर और क्वेश्चन नंबर बहुत ही ध्यान से लिखना है। जैसे कि मान लीजिए आप लोग तीसरा क्वेश्चन पहले करने जा रहे हो तो आप लोग कॉपी के बीच में लिखोगे क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर, आप साफ-साफ ये लिखोगे। और एक चीज़ आप ध्यान रखिए, अगर आप मान लीजिए सेक्शन बी से पहला क्वेश्चन कर रहे हैं तो आप ऊपर डालेंगे सेक्शन बी, फिर आप नीचे डालेंगे क्वेश्चन नंबर इतने का इतना आंसर, यानी आप अगर चौथा क्वेश्चन करते हैं तो आप डालेंगे क्वेश्चन नंबर चार का आंसर। और एक बहुत ही ज़रूरी बात मैं आपको बता दूं, आपके एग्ज़ाम में लॉन्ग क्वेश्चन आते हैं और लॉन्ग क्वेश्चन में आपसे एक क्वेश्चन में आपसे दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यानी एक क्वेश्चन आपसे अथवा में पूछा जाता है और एक क्वेश्चन आपसे क्वेश्चन नंबर की तरह से पूछा जाता है। तो यहाँ पर सभी के सभी छात्र ध्यान रखिए, अगर आप लोग अथवा वाला क्वेश्चन करने जा रहे हो तो उस क्वेश्चन को आप लिख दीजिए, ये बेहतर रहेगा आपके लिए। क्योंकि अगर आप लोग अथवा वाला क्वेश्चन कर रहे हो और आपने ऊपर लिख दिया कि क्वेश्चन एक या दो का आंसर, तो यहाँ पर एग्जामिनर कन्फ्यूज हो जाएगा और उसको ये पता नहीं चल पाएगा कि आप लोगों ने कौन सा क्वेश्चन किया है, अथवा वाला क्वेश्चन किया है या क्वेश्चन नंबर वाला क्वेश्चन किया है। तो ऐसी जगह पर बेहतर रहेगा कि आप लोग क्वेश्चन ही लिख दें, जिससे कि एग्जामिनर को कॉपी चेक करने में कोई दिक्कत ना हो। और दोस्तों, मैं आप लोग को बता दूं, आप कोई सा भी क्वेश्चन कहीं लिख सकते हैं, बस आपको ये ध्यान रखना है आपको सेक्शन सही से डालना है और क्वेश्चन नंबर आपको सही से डालना है। जैसे आप लोग अगर वेरी शॉर्ट आंसर से अगर लिखना स्टार्ट करते हो तो आप लोग बाकायदा सेक्शन का नाम डालेंगे और उसके बाद में क्वेश्चन का नाम डालेंगे कि क्वेश्चन दो का आंसर, क्वेश्चन दो के दूसरे या बी का या सी का आंसर। और दोस्तों, आप लिखते समय कुछ चीज़ों से बचने की कोशिश करें, जैसे कि आप लोग बीच में पेज ना छोड़ें और जैसे आप लोग किसी क्वेश्चन का आंसर लिखते हो तो उसका आंसर दो या तीन जगह पर ना लिखें, एक जगह पर उसका आंसर होना चाहिए पूरा। पहले आप एक क्वेश्चन का कंप्लीट आंसर लिख लें, उसके बाद ही दूसरा क्वेश्चन स्टार्ट करें और दोनों क्वेश्चन के बीच में ज़्यादा गैप नहीं होना चाहिए। और छात्र यहाँ पर ध्यान रखेंगे, जो आप हेडिंग्स डालते हो उस हेडिंग्स को आप काफ़ी अच्छे से लिखें, जिससे कि बिल्कुल आपकी हेडिंग्स साफ दिखे।
और आपकी हेडिंग्स ब्लैक पेन से होने चाहिए और हेडिंग के आगे आप डैश लगाकर तुरंत लिखना स्टार्ट कर दें, ये ना हो कि आप एक लाइन छोड़कर उससे लिखना स्टार्ट करें। और सभी छात्र एक और चीज़ का ध्यान रखें, आप लोगों को कॉपी में बिल्कुल भी कटिंग नहीं करनी है। अगर मान लीजिए आपसे कोई चीज़ गलत हो जाती है, कोई वर्ड अगर गलत लिख जाता है तो आपको वो काटना नहीं है, आप उसको छोड़ दीजिए। और ये कोशिश करिए कि आप लोग स्टार्टिंग में गलत ना लिखें और कटिंग ना हो। और दोस्तों आप लोग कुछ और बातों का ध्यान रखें, जैसे कि आप लोगों को कॉपी पर लाइनें नहीं खींचनी है लेफ्ट या राइट साइड में कहीं पर भी। और आप लोग लिखते समय ज़्यादा गैप न दें, आप ज़्यादा दूर दूर ना लिखें, थोड़ा पास पास लिखें, जिससे कि आपकी राइटिंग भी अच्छी लगे। अब दोस्तों जब आप लोग लघु उत्तरीय प्रश्न या अति लघु उत्तरीय प्रश्न जब आप लिखें तो आप जो क्वेश्चन आप पहले करना चाहें वो कर सकते हैं। बस आप लोग ये ध्यान रखिए कि आपको ऐसे मान लीजिए आपके क्वेश्चन लघु उत्तरीय स्टार्ट होते हैं चार से और आप पहले करना चाहते हैं चौथे क्वेश्चन का बी या सी, तो आप लोग ऊपर लिखेंगे क्वेश्चन नंबर चार के सी का आंसर। अगर आपसे और करके क्वेश्चन पूछे आए या अथवा करके आपसे क्वेश्चन पूछे आए तो आप लोग क्वेश्चन का नाम लिखिए, ये आपके लिए सही रहेगा। और सभी छात्र टाइम का बहुत ध्यान रखें, ऐसा ना हो कि आप लोग एक क्वेश्चन में ही काफ़ी ज़्यादा टाइम गंवा दें। आप लोग लॉन्ग क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम दे सकते हैं, शॉर्ट क्वेश्चन और वेरी शॉर्ट क्वेश्चन में आपको ज़्यादा टाइम नहीं देना है, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके कम नंबरों के होते हैं। आप लोग जितना हो सके ज़्यादा टाइम आपको लॉन्ग क्वेश्चनों पर देना है। और ध्यान रखिए आप लोगों को मल्टीपल चॉइस टाइप क्वेश्चन सबसे लास्ट में ही लिखनी है, स्टार्टिंग में इनको मत लिखना। और सभी छात्र ध्यान रखें कि पेज भरने की ज़्यादा कोशिश ना करें, जितना आप लिख सकें आप सही लिखें। तीन से चार पेज का आप लॉन्ग क्वेश्चन लिखें और एक पेज का या डेढ़ पेज का आप शॉर्ट क्वेश्चन लिख सकते हैं। और एक बात का आप लोग ध्यान रखें, आप लोग जब आंसर लिखना स्टार्ट करें तो स्टार्टिंग में आपका आंसर अच्छा होना चाहिए। स्टार्टिंग की चार पाँच या छः सात लाइनें आपकी अच्छी हों, उसके बाद में आप बीच में जो आपके दिमाग में आए वो लिख सकते हो और उसके लास्ट में आप कुछ भी लिख सकते हो। चाहे लॉन्ग क्वेश्चन हो या शॉर्ट क्वेश्चन हो, आपका आंसर अगर स्टार्टिंग में सही होगा तो गारंटेड आपको नंबर अच्छे मिल जाएंगे। और सभी छात्र अपनी तैयारी कर लें, सभी छात्र क्वेश्चन बैंक से क्वेश्चनों को ज़रूर पढ़ लें। अगर आप पढ़ लोगे तो आप आसानी से लिख सकते हो। आप लोगों को पढ़ना क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो में अपलोड कर दी हैं, आप लोगों को चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वीडियो देख सकते हो। तो अगर दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी।